Good morning students, how are you all? I hope you all are fine. आज हम क्लास थर्ड का चैप्टर थर्टीन पढ़ेंगे, मिर्च का मज़ा। ये बहुत अच्छी पोयम है, इंटरेस्टिंग पोयम है, आप लोगों को बहुत इंटरेस्ट आएगा पढ़ने में। आइए पढ़ते हैं पोयम को। एक काबुली वाले की कहते हैं लोग कहानी, लाल मिर्च को देख गया भर उसके मुंह में पानी। सोचा क्या अच्छे दाने हैं, खाने से बल होगा, यह ज़रूर इस मौसम का कोई मीठा फल होगा। यहाँ पर एक काबुली वाले की लोग कहानी कह रहे हैं, उसको उसका जो मुंह में पानी भर गया उसको लाल मिर्च देख के, है ना। लाल मिर्च कितनी तीखी होती है, लेकिन उसने सोचा कि इसमें बहुत अच्छे दाने हैं और इससे मुझे शक्ति मिलेगी और ये इस मौसम का कोई मीठा फल होगा। ठीक है। एक चवन्नी फेंक और झोली अपनी फैलाकर कुजड़िन से बोला बेचारा, ज्यों त्यों कुछ समझाकर। पहले के ज़माने में चवन्नी अठन्नी चलती थी। चवन्नी कितने होता है? चवन्नी होता है पच्चीस पैसे। ठीक है, उसने एक चवन्नी फेंकी और अपनी झोली फैला दी। कुजड़िन क्या होता है? कुजड़िन होती है जो फल सब्जी वगैरह बेचती है ना, उनको कुजड़िन बोलते हैं। से बोला बेचारा ज्यों त्यों कुछ समझाकर, लाल लाल पतली छीमी हो चीज अगर खाने की, तो हमको दो तोल छीमियाँ फकत चार आने की। अब उसने कहा ये लाल लाल पतली छीमी, छीमी मतलब होती है फली, फली। उसने सोचा ये फली है और उसने कहा कि ये पतली सी फली है, अगर ये खाने की चीज़ है तो हमको दो तोल, हमें ये छीमियाँ यानी कि फलियाँ फकत चार आने की तोल दो। चार आने कितने होता है? पच्चीस पैसे। पच्चीस पैसे की ये हमें सारी दो तोल छीमियाँ दे दो। ठीक है। हाँ यह तो सब खाते हैं, कुजड़िन झट से बोली और सेर भर लाल मिर्च से भर दी उसकी झोली। अब कुजड़िन ने तुरंत कहा हाँ यह तो सब खाते हैं, और उसकी झोली किससे भर दी? लाल मिर्च से भर दी। ठीक है। मगन हुआ काबुली फली का सौदा सस्ता पाके, लगा चबाने मिर्च बैठकर नदी किनारे जाके। अब काबुली वाले ने सोचा भाई बहुत सस्ता सौदा मिल गया है, वो खुश हो गया, बहुत मग्न हो गया और नदी के किनारे बैठकर वो मिर्च चबाने लगा। ठीक है। मगर मिर्च ने तुरंत जीभ पर अपना जोर दिखाया, मुंह सारा जल उठा और आंखों में जल भर आया। अब वो तो मिर्च थी, फली थोड़ी ना थी। उसने अपना जोर दिखा दिया कि मिर्च खा के कैसा हो जाता है मुंह, मुंह सारा जल जाता है ना, मुंह जल गया उसका, आंखों में उसके पानी भर गया। पर काबुल का मर्द लाल छीमी से क्यों मुख मोड़े, खर्च हुआ जिस पर उसको क्यों बिना सधाए छोड़े। अब वो काबुल का मर्द था, यानी काबुल क्या है? काबुल एक शहर है। ठीक है, उसने सोचा कि आ, ये लाल छीमी से मैं मुख क्यों मोड़ूं? मुझे तो ये खानी है, अगर इस पे पैसा खर्च किया है मैंने तो मैं इसको खाकर ही रहूँगा। आँख पहुँचते, दांत पीसते, रोते और रिसियाते, वह खाता ही रहा मिर्च की छीमी को सिसियाते। आँख पोंछ रहा, दांत पीस रहा अपने, रो रहा है है ना? लेकिन वो मिर्च को खाए चले जा रहा, खाए चले जा रहा है। इतने में आ गया उधर से कोई एक सिपाही, बोला, बेवकूफ़, क्या खाकर यूँ कर रहा तबाही? कहा काबुली ने, मैं हूँ आदमी ना ऐसा वैसा, जा तू अपनी राह सिपाही, मैं खाता हूँ पैसा। अब उधर से एक सिपाही आ गया, सैनिक आ गया है ना, वो बोला, बेवकूफ़, ये क्या कर रहा है? इसे खाकर क्यों अपनी तबाही कर रहा है? क्यों मुँह जला रहा है इसको? तो काबुली वाले ने कहा कि मैं आदमी ऐसा वैसा नहीं हूँ, तू अपनी राह देख, तू अपने रास्ते जा, मैं अपने पैसे की फलियाँ खा रहा हूँ, मैं खाता हूँ पैसा। तो कैसी लगी आपको पोयम? I hope बहुत मज़ा आया होगा आपको पढ़ के, है ना? ये पोयम लिखी है श्री रामधारी सिंह दिनकर जी ने। इसको आप अच्छे से रीड करना and stay home, stay safe. Okay, bye.